नमस्कार दोस्तों दोस्तों जब भी हम अपने घर की प्लानिंग करते हैं, मकान बनाना शुरू करते हैं स्टार्टिंग में, तो सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट है कि हम अगर एक मंजिल, दो मंजिल, तीन मंजिल का अगर मकान बनाते हैं तो उसमें क्या कॉलम का साइज देना है, क्या बीम का साइज देना है, क्या ग्राउंड बीम का साइज देना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है मकान में। क्योंकि होता क्या है, जब हम एक मंजिल बना लेते हैं उसके दो तीन साल बाद दूसरा मंजिल बनाते हैं या फिर साथ में ही हम दो से तीन मंजिल का मकान बनाते हैं, तो स्टार्टिंग में हम पहले से ही अगर प्लानिंग कर लेते हैं कि हमारा जो है तीन मंजिल या चार मंजिल का मकान आराम से बन जाए, उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि अगर आपका फाउंडेशन अच्छे से बन गया है तो उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना आने पाए। तो उसके लिए आज हम बात करेंगे दोस्तों। तो अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों, जब भी हम घर का काम शुरू करते हैं तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट है हमारी जो फुटिंग होती है, कॉलम होता है, वो कितने बाई कितने का होना चाहिए कि हमारा तीन से चार मंजिल आराम से बन जाए। तो उसके लिए आप जो फुटिंग और कॉलम और बीम, जो ग्राउंड लेवल plinth beam जिसे बोलते हैं, उसका साइज पहले से ही हम लोग प्लानिंग कर लेते हैं। तो मेन इंपॉर्टेंट चीज यही है मकान में। उसके बाद तो आप इंटीरियर डेकोरेशन या अन्य जो भी काम करते हैं, जब हमारा स्ट्रक्चर मजबूत हो जाता है फिर हमें कोई भी दिक्कत नहीं उठानी पड़ती है, ना ही कोई मकान में क्रैक आता है, ना ही कोई सीलन लीकेज या ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं बनती है जब हम मकान अच्छे से बना लेते हैं। तो सबसे पहले जो मेन इंपॉर्टेंट है हमारा जो कॉलम futting size, यानी जो हम पिलर का गड्ढा खुदवाते हैं वो हमारा प्रॉपर चार बाई चार से कम नहीं होना चाहिए, जो हम पिलर साइज पहले से खुदवा के रखते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, जो हमारे फुटिंग के जो गड्ढे या पिलर जो खुदे हुए हैं वो चार बाई चार से कम नहीं होने चाहिए। और जो स्टील या सरिया के जो हमारे futting size बनता है वो चार बाई चार का ही जो प्लेट बनती है फुटिंग की, वो चार बाई चार से कम न रखें। और जो कॉलम हमारा बनता है वो अगर नौ बाई नौ का आप बनवाना चाहते हैं तो उसमें सोलह एम एम की सरिया डालें चार, और अगर आप नौ बारह का बना रहे हैं तो चार उसमें सरिया जो है कॉलम में सोलह एम एम की और बीच में दो सरिया बारह एम एम की कर सकते हैं। और जो फुटिंग में जो सरिया पड़ती है वो टेन एम एम की ठीक रहेगी, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो और उसके बाद जब हम ग्राउंड जो बीम होती है या plinth beam जिसे बोलते हैं, उसमें भी हम साइज की अगर बात करते हैं तो 9 इंच बाई 9 इंच की भी बीम बनती है और 9 इंच बाई 12 इंच की भी बीम बनती है। अगर आप 9 इंच बाई 9 इंच की बीम बनवाते हैं तो उसमें 16 एम एम से कम सरिया ना हो, चार सरिया पड़ती हैं उसमें, चार जो है। और अगर आप 9 इंच बाई 12 इंच की बीम रखते हैं तो चार सरिया आप 16 एम एम की कर सकते हैं और दो ऊपर टॉप और ऊपर जो पड़ती है सरिया उसमें जो है बॉटम पर, उसमें आप 12 एम एम की सरिया कर सकते हैं, जिससे आपका फाउंडेशन काफी हद तक मजबूत बन जाएगा, जो आप दो से तीन मंजिल आसानी से उस पे बना सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, स्ट्रक्चर तो कमजोर होगा ही नहीं, आप ठीक तरह से उसमें बना सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज जरूर ध्यान रखनी है, जब भी आप गड्ढा खुदवाएं तो उसमें जो ठोस मिट्टी जहां पे मिलती है वहां पे आपको अपनी फुटिंग रखनी है। अगर मिट्टी मुलायम या ढीली मिट्टी है वहां पर फुटिंग ना रखें। उस फुटिंग के रखने से पहले आप लाल गिट्टी डलवा के कायदे से उसमें ठुकाई कराएं। जब प्रॉपर ठुकाई हो जाए तभी आप उसमें फुटिंग और कॉलम को खड़ा करें। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं लाल गिट्टी कुटी हुई है और उसके बाद कुटाई होने के बाद ही कॉलम को खड़ा किया गया है। और कॉलम खड़ा करने के पहले आप प्रॉपर उसको नाप लें, उसको सूत से और गुनिया जैसे करते हैं वैसे गुनिया करवा लें, जिससे आपका जो कॉलम होता है वो कहीं भी इस इधर से उधर डिस्टर्ब ना होने पाए। क्योंकि अक्सर देखा गया है कि मिस्त्री या ठेकेदार उसमें डाई लगा के सरिया को टेढ़ा मेढ़ा करते रहते हैं, उससे कॉलम का जो लोड होता है स्लैब का कॉलम पर वो ठीक तरह से नहीं पड़ता है, उसमें फिर आपकी दीवार क्रैक हो सकती है, उसमें काफी प्रॉब्लम होती है। और जो plinth beam हमारी पड़ती है, क्योंकि चारों तरफ से आपकी जो फाउंडेशन वॉल होती है वो चारों तरफ प्लाट के तो होती है, लेकिन बीच में कोई भी न्यू नहीं होती है, डायरेक्ट आपकी plinth beam पड़ती है। तो बीच में 10 फीट से ज्यादा अगर कॉलम की आपकी दूरी है तो उसमें 14 बाई 14 या 14 बाई 18 का ब्रिक का जो कॉलम बनता है बिल्कुल सेंटर पर, 10 फीट से अगर ज्यादा है, 12 है, 13 है, तो बीच सेंटर उसका जो निकले उस बीच में आप ब्रिक का कॉलम जरूर उठवा दें, जिसमें हमारी जो plinth beam रेस्ट करती है उसमें ठीक तरह से रख जाती है और plinth beam.
यहाँ पर भी आप ऐसे ही देख सकते हैं, जैसे ये हमारा कॉलम है। कॉलम की जो फुटिंग होती है यहाँ, जो सबसे नीचे फुटिंग पड़ती है, वो चार फीट बाई चार फीट होनी चाहिए। अगर आप कॉलम का साइज नौ इंच बाई नौ इंच रखते हैं तो उसमें जो चारों सरिया हमारी जो पड़ेंगी वो सोलह एम एम की पड़ेंगी। और अगर आप नौ इंच बाई बारह इंच का कॉलम रखते हैं तो आप इसमें छह सरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो हमारी बारह सर बारह एम एम की होंगी। उसमें कॉलम में जो रिंग हमारा पड़ेगा वो आठ एम एम सरिया का पड़ेगा और रिंग साइज जो हमारा होगा वो अंदर की ओर, इसमें जो ये सरिया आ रही है वो अंदर की ओर मुड़ी होनी चाहिए, 90 डिग्री में तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। हमारा जो 9 इंच कॉलम है उसमें सात इंच बाई सात इंच की रिंग पड़ेगी और जो नौ बारह इंच का कॉलम है उसमें सात इंच बाई दस इंच की इसमें रिंग पड़ेगी। और दूसरी चीज, जब हम बीम बनाते हैं तो अगर आप 9 इंच बाई 9 इंच का बीम रखते हैं तो उसमें 16 सरिया, 16 एम एम की चार सरिया आप डाल सकते हैं। और अगर 9 इंच बाई 12 इंच का जो है बीम, plinth beam बना रहे हैं तो उसमें छह सरिया पड़ेंगी, ये टॉप पर पड़ेगी और एक नीचे बॉटम पर पड़ेगी। तो उसमें आप 12 ऐसे खड़े की तरफ होगा और 9 इंच ऐसे लेटे की तरफ होगा, तो एक बॉटम में और एक टॉप में ये बीच में सरिया पड़ेंगे और किनारे जो सरिया हमारी पड़ेंगी वो भी 12 एम एम की, इसमें छह सरिया आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।